बॉलिवुट के फेमस एक्टर रितेश देशमुक जल्द ही अपना डिजिटल डेब्यू करने जा रहे हैं। रितेश जल्द ही फिल्म प्लान ए प्लान बी में नज़राने वाले हैं जो नेट्फिक्स पर रिलीज होगी। इस फिल्म में उनके साथ तमना भाटिया भी नज़राएंगी। इस फिल्म को शशांग घोश डिरेक्ट करेंगे। आपको बता दे कि इस फिल्म के कहानी को रजत अरोडा ने लिखा है। उन्होंने इस से पहले Once Upon a Time in Mumbai, Dirty Picture, Kick और गबर इस बैग जैसी फिल्मों की कहानी लिखी है। रजत अब बतौर प्रड्यूसर भी इस फिल्म में काम करने वाले हैं। वही रितेश और तमन्ना के साथ इस फिल्म में पूनम धिल्लो और कुशा कपिला भी रोल प्ले करेंगी। नेट्फिक्स ने फिल्म की डिटेल्स शेयर की है। इसके मुताबिक ये फिल्म एक मैच मेकर की है। जिसे लगता है कि दुनिया में सबके लिए शादी बनी हैं सिवाए उसके। दूसरे तरफ एक बहुत ही कामियाब डैवोर्स लोयर जिसका एक सीक्रेट है। जब ये दोनों मिलेंगे तो क्या होगा। इसके उपर फिल्म की कहानी है। हाला कि फिल्म में अभी और जानकारी सामने आना बाकी है। भही रितेश देश्मुक ने फिल्म के बारे में कहा। मैं प्लान ए प्लान बी का हिस्सा बनकर काफी खुश हूँ। और अपने डिजिटल डेब्यू को लेकर एक्साइटेड भी हूँ। शशांक सर के साथ काम करना काफी मज़िदार रहा। सबसे जादा जो मुझे एक्साइटिंग लगा वो है फिल्म की स्टोरी और इस आनेक्सपेक्टेड लव स्टोरी की जर्मी।